Good morning dear students. Students हम अपना सेकंड चैप्टर कर रहे थे some basic concepts of macroeconomics ठीक है, उसके अंदर हम अपने जो रीड आउट हमने क्या किया था फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट क्या होता है, हमारा इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट क्या होता है, ठीक है। फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट हम जो ऑलरेडी जो हम डिस्कस कर चुके थे stock of fixed assets with the producers and the end of the इसको माइनस करते हैं जो कि हमारा बिगनिंग होती है, फिर वो हमारा क्या निकल जाता है increase in the stock of fixed asset with the producing during the accounting year के अंदर हमारा हमने कितना इंक्रीज़ किया है वो हमारा जो फिक्स एसेट्स का हम निकाल लेते हैं, ठीक है। उसके बाद आता था हमारा सिग्निफिकेंस ऑफ फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट, ठीक है। देन हमारा है इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट। इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट क्या होता है, जो हमारा स्टॉक था end of the accounting year minus करेंगे जो हमारा स्टॉक था beginning of the accounting year, इन दोनों का अगर हम इनमें से इसको माइनस करेंगे तो हमारा चेंज ऑफ इन्वेंट्री स्टॉक निकल आएगा, ठीक है। तो इसके अंदर भी हमने इसके सिग्निफिकेंस हम ऑलरेडी रीड कर चुके थे। देन हम तो आता है हमारे थ्री, दो टर्म्स आती हैं, थ्री टर्म्स। फर्स्टली आती है हमारी ग्रोस इन्वेस्टमेंट, देन आती है हमारी net investment and then the concept of depreciation का कॉन्सेप्ट क्या होता है, ठीक है। ग्रोस इन्वेस्टमेंट क्या होती है, जिसके अंदर हम expenditure on the purchase of fixed asset during the, जिसके अंदर हम ग्रोस मतलब कि अपना एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, expenditure on the purchase of fixed assets. Fixed assets हमने रीड आउट करी थी कि फिक्स एसेट्स हमारी कौन सी होती हैं, जैसे कि हमारी लैंड होगी, ठीक है, बिल्डिंग होगी, मशीनरी होगी, ठीक है, प्लांट हो गए, ये हमारे क्या है, फिक्स एसेट्स हैं ड्यूरिंग द अकाउंटिंग ईयर। उसके अंदर हम प्लस करेंगे, ऐड करेंगे एक्सपेंडिचर ऑन इन्वेंट्री स्टॉक, मतलब कि इन्वेंट्री स्टॉक के अंदर, इन्वेंट्री के अंदर हमारा जो हमारा इन्वेंट्री स्टॉक क्या होगा, जैसे कि हमने जो हमारी फिनि जो हमारी फिनिश गुड्स हैं, ठीक है, सेमी फिनिश्ड हैं, प्लस हमारी जो रो रॉ मटेरियल है, ठीक है, ये हमारा क्या है, inventory stock during the accounting year, ठीक है। इन दोनों को हम ऐड करेंगे तो हमारा ग्रोस इन्वेस्टमेंट निकल आएगी कि हमने अब तक अपनी इन्वेस्टमेंट कहाँ कहाँ करी है, कितनी करी है, ठीक है। Gross investment also also include expenditure on the purchase of new assets in the place of worn out asset. अगर हमने कोई पुरानी एसेट्स के बदले अगर हमने कोई नई एसेट लिया तो वो भी हमारी क्या होगी, ग्रोस इन्वेस्टमेंट के अंदर ऐड होगी। Fix assets are repeatedly used for the several year but there had their have their life time of use. After these assets wear out or become the uh, outdated. Replacement of fixed assets owing their depreciation is a part of gross investment but it does not cause any net increase in the existing. ठीक है, ये हमारा नेट इन्वेस्टमेंट। नेट इन्वेस्टमेंट क्या होता है, जो हमने ग्रोस इन्वेस्टमेंट निकाला है उसमें से हम क्या है डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे, ये हमारा नेट एसेट नेट इन्वेस्टमेंट बन जाएगा। ग्रोस इन्वेस्टमेंट हमने पढ़ा ही था, नेट इन्वेस्टमेंट प्लस डेप्रिसिएशन। अगर हमें इन डेप्रिसिएशन पहले दी गई होती है, ठीक है, और हमें क्या है हमारे पास नेट इन्वेस्टमेंट भी है और डेप्रिसिएशन भी है, तो हम क्या निकालेंगे, ग्रोस इन्वेस्टमेंट निकालेंगे। अगर हमने ग्रो नेट इन्वेस्टमेंट निकालनी है तो ग्रोस इन्वेस्टमेंट में से डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा नेट इन्वेस्टमेंट। नेट इन्वेस्टमेंट जो होता है वो net additional of the stock of capital, it enhance the production of capacity of the producer, it help increasing the scale of production. क्या है करता है, इंक्रीज करता है हमारे स्केल ऑफ प्रोडक्शन को, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा डेप्रिसिएशन का कॉन्सेप्ट क्या होता है। डेप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है, दो तरीके के हम निकाल सकते हैं अपने। एक तो हमारा होता है कि हम नॉर्मल, जैसे कि दो तरीके के हमारे डेप्रिसिएशन निकलते हैं। ये आप डेप्रिसिएशन जो है अकाउंट्स के अंदर पूरा चैप्टर रीड करोगे। फर्स्टली हम डेप्रिसिएशन, जैसे हमने कोई अपनी प्लांट या हमने मशीनरी, ठीक है, कोई हमने क्या करी है, ठीक है, हमने कोई परचेज़ करी है, ठीक है, तो हमारा क्या है, अगर हमारा जो स्टॉक है वो क्या है, इंक्रीज़ हो रहा है ना, तो हम जो वो हमारा आइटम है, जो भी वो हमारी परचेज़ है, तो उसके अंदर जैसे कि हमने क्या किया, मशीनरी को हमने परचेज़ किया, तो मशीनरी हमारी उसकी लाइफ टाइम कितनी होगी, जैसे कि उसकी दस साल की उसकी क्या है, उसकी लाइफ है, ठीक है, तो उसको क्या करेंगे हम हर साल उसमें से क्या करेंगे, टेन परसेंट जो है वो माइनस कर देंगे, ठीक है, तो वो क्या निकल आएगी हमारी, वो डेप्रिसिएशन की अकाउंट निकल आती है, ठीक है। जैसे कि हमारी क्या थी, दस लाख की हम हमने कोई मशीन ली, मशीनरी ली और दस साल वो उसकी लाइफ टाइम थी, दस साल के बाद एक, एक लाख क्या वो क्या उसके ऊपर डेप्रिसिएशन अमाउंट निकली है, हम वो उसमें से टोटल में से हम उसको माइनस कर देंगे, ठीक है। दूसरे साल के लिए कितने, कितने की वो उसकी डेप्रिसिएशन, उसकी जो मशीनरी की वैल्यू कितनी रही, नौ लाख, ठीक है, नौ लाख में से फिर हम दस दस परसेंट उसका दस माइनस करेंगे तो कितनी बच जाएगी वो, एक लाख फिर माइनस हो जाएगा। ऐसे कर करके जो वो है हमारे पास वैल्यू उसकी वापस आ जाती है, वो उसको क्या बोलते हैं हम, डेप्रिसिएशन। और वो हमारे लिए क्या हो जाती है, एक पता लग जाता है कि ये अब हमारी क्या है, मशीनरी अब चेंज करने वाली है या उसकी जो लाइफ है वो ख़त्म हो चुकी है, ठीक है। ये हमारा किसका है, डेप्रिसिएशन का एक कंसेप्ट है, ठीक है। ये हमारे एक्सपेक्टेड ऑब्सोलेंसेज हैं, ये हमारे अनएक्सपेक्टेड हैं, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ेंगे significance of depreciation reserve fund के अंदर उसका क्या है, देन हमारा आएगा स्टॉक एंड फ्लो का टॉपिक।